क्वेश्चन कह क्या रहा है, कह रहा है कि एक कॉयल है, एक लूप है, ये ए बी सी डी, ये नाम लिखा ए बी सी डी, पकड़ में आ जाएगा, एक क्रॉस बना है इधर उधर, और ये एक मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या दिख रही है, अंदर की तरफ है ना, मतलब नॉर्थ पोल अंदर जा रहा है, बाहर से कौन सा पोल दिखाई पड़ रहा है, साउथ पोल, इसके अंदर नॉर्थ पोल जा रहा है। तो कह रहे हैं wire is irregular shape is turning, लिखा है कि in the figure induced current की डायरेक्शन निकालनी in this situation the wire of irregular shape turning into circular shape. ये इरेगुलर शेप है, ये सर्कुलर शेप में टर्न होना चाहता है, मतलब ये वाली चीज नीचे आएगी, ये वाली चीज यानी ये ऊपर जाएगी, ये नीचे जाएगी, यानी ये इसका ये जो सरफेस है बड़ा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, सर्कुलर शेप में चाहता है। तो सर्कुलर शेप में होने के लिए क्या करना पड़ेगा इसको, मतलब क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसमें डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट आपको बतानी है कि इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन क्या होगी, क्लॉकवाइज होगी, एंटी क्लॉकवाइज होगी, दिमाग लगाइए, क्लॉकवाइज होगी एंटी क्लॉकवाइज होगी, <clears throat> लेंज रूल लगाइए। देखिए अगर इसका सरफेस हम बड़ा बनाएंगे, जब देखिए अब हमको नहीं मालूम, इसका सरफेस जब बड़ा करेंगे तो ज़्यादा साउथ पोल इसके अंदर से एंट्री करेगा, ज़्यादा फ्लक्स पास होगा, साउथ वाली लाइन अंदर जो लाइन जा रही वो बढ़ेगी। जब ये सरफेस बढ़ेगा, फिर समझिएगा, जब सरफेस, भाई देखो अभी तो इसके अंदर से मान लीजिए चार लाइनें पास हो रही हैं, एक दो तीन चार पाँच, अब जब इसको सर्कुलर शेप ले जाओगे तो नंबर ऑफ लाइंस इसमें बढ़ेगी, तो ये क्या करेगा, उसको अपोज करेगा। तो अपोज करने का तरीका इसके पास क्या है, अपोज करने का तरीका इसके पास क्या है कि वो अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड बनाए, अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड बनाए, ठीक है। कैसे बनाएगा अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड, मतलब साउथ बढ़ रहा है तो साउथ को बढ़ाने के लिए क्या करेगा, अपोजिट साउथ बनाइए। तो इसके लिए क्या करेगा ये, ये साउथ बढ़ने के लिए अपोजिट ऐसे बनाना पड़ेगा ना, उल्टा, मतलब नॉर्थ अंदर की तरफ है ना, दूसरी तरफ समझिएगा, नॉर्थ अंदर तरफ है, ठीक है। अब पोजीशन कैसे करोगे, अगर अंदर की तरफ ही आप नॉर्थ क्रिएट करोगे तो आप मैग्नेटिक फील्ड को सपोर्ट कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं ना, इसका एरिया बढ़ रहा है और अंदर की तरफ जो नॉर्थ जा रहा है वो फ्लक्स बढ़ रहा है, तो इसको कैसे अपोज करेगा, ये बाहर तरफ नॉर्थ बनाने की कोशिश करेगा, तो यानी कि कैसे करंट फ्लो होगी, यानी यहाँ पर anti clockwise induce current flow होगी। समझ में आई बात नहीं आई है, एंटी क्लॉकवाइज फ्लो होगी, यानी डायरेक्शन क्या होगी, ए डी सी बी ए, यानी ए डी सी बी ए। समझ में आई बात, कॉपी मत लिखिएगा, बुक में मत लिखिएगा।
क्यों समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। समझ में ना आ रहा हो तो समझिएगा, इसके अंदर नॉर्थ पोल अंदर जा रहा है, ठीक है, और अगर करंट ऐसे फ्लो होगी क्लॉकवाइज तो नॉर्थ पोल और अंदर बढ़ेगा करंट की वजह से, तो यानी कि तो सपोर्ट हो गया ना। तो अपोजिशन करने के लिए क्या करेंगे, अपोजिट साइड में नॉर्थ पोल क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, इसलिए करंट कैसे फ्लो होगी, एंटी क्लॉकवाइज। आप जानते हैं राइट हैंड ये उंगली करंट की तरफ, तो ये मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, और अगर ये करंट तो ये मैग्नेटिक फील्ड, दोनों चीज़ें यहाँ पर है। तो पहला पार्ट समझ में आ गया। सेकेंड पार्ट देखो, इसमें आपको लिखना पड़ेगा कि इसका सर्कुलर शेप बढ़ेगा तो number of magnetic lines passing through this shape will increase, so it will oppose that increase. ये इंक्रीज को क्या करेगा, अपोज करेगा। इसके लिए जरूरी है कि जो नॉर्थ पोल अंदर एंट्री कर रहा है उतना ही नॉर्थ पोल बाहर की ओर करने की कोशिश करेगा, इसलिए करंट एंटी क्लॉकवाइज फ्लो होगी, ठीक है। देखिए ये कह रहे हैं कि ये सर्कुलर लूप था, ये सर्कुलर था, इसमें से मैग्नेटिक लाइंस पास हो रही थी, मैग्नेटिक फ्लक्स पास हो रहा था। क्या डायरेक्शन थी उसकी, अपोजिट ऐसे थी ना, इसका एरिया ज़्यादा था, इसको हमने श्रिंक कर दिया, इसको घटा दिया, तो घटा देंगे तो ये वाली जो लाइंस पास हो रही थी वो कम होंगी या ज़्यादा होंगी, तो क्या करेगा वो, बढ़ाने की कोशिश करेगा, तो उसी डायरेक्शन में वो बढ़ाएगा ना, यानी कि वो करंट की तरफ फ्लो करेगा एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो यहाँ भी एंटी क्लॉकवाइज फ्लो होगा, एंटी क्लॉकवाइज। अब ये ना समझना क्वेश्चन लगाने का तरीका, हम पकड़ में आ गया तरीका, कहीं कैसे, कहना ऐसे हो, कभी ऐसे ऐसे करो, ऐसे ऐसे, कभी ऐसे ऐसे करो, आंसर मिल जाएगा। ये समझ लेना कि पता चला एग्जाम में ऐसे ऐसे कर रहे हैं, ऐसे ऐसे हैं, पता ऐसे ऐसे कर रहे हैं। कोई मान लिया आप कोई सामने से पढ़ गया आ गया, क्यों बुलाया था, बोले कुछ नहीं है, क्वेश्चन पढ़ रहे थे <laughs> करंट के डायरेक्शन से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देख रहे थे। आप संभल के रखिएगा कि तुम्हारी आदत ऐसी है। अरे रुको रुको भाई, इसी के अंदर रहो तुम, हाथ इधर लाओ। देखो ये सर्कुलर लूप था, है ना, इस ये मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, इसमें से ये हजार मैग्नेटिक लाइंस गुजर रही हैं, ठीक है। अब गिनिएगा नहीं कि हजार नहीं है, हजार कैसे गुजर रही हैं, यानी मैग्नेटिक लाइंस ऐसे है ना। अब आप क्या करोगे, इसको श्रिंक करोगे तो मैग्नेटिक लाइंस की संख्या क्या कर रहे हो, तो ये क्या चाहेगा, बढ़ाने का तरीका क्या होता है कि वो उसी डायरेक्शन बढ़ाएगा ना, सपोर्ट करेगा ना उसको, तो वो इधर ही बढ़ाएगा। कैसे, क्यों बढ़ाएगा भाई? अब आप कहेंगे भाई इतने से पचास गुजर रही हैं, वो करंट ऐसे ही कर देगा, इससे हजार गुजरे, इतने से हजार गुजरे, नहीं समझे? जब आप कम करोगे तो करंट वो इतनी बढ़ाएगा, इतने से कितनी गुजरे, हजार, लेकिन वैसे ही गुजरे।
लेकिन ये वाला कंसेप्ट फिर गलत है, मतलब इधर मैग्नेटिक फील्ड है तो इधर नॉर्थ होगा तो इधर साउथ नहीं जनरेट करेगा। इधर साउथ सर, इधर मैग्नेटिक फील्ड है मतलब इधर नॉर्थ होगा, तो इधर उसको साउथ जनरेट करना चाहिए।
क्या बता रहे हो यार, अरे भाई वो बाहर नॉर्थ निकालने की कोशिश करेगा, सामने से आपको क्या दिखेगा? सामने से क्या दिखेगा? इधर शांत रहिए। सामने से आपको क्या दिखेगा? नॉर्थ दिखेगा ना। तो सामने से नॉर्थ देखोगे, सामने से कॉइल देख रहे हो ना, तो करंट कैसी फ्लो होगी? अब हम तुम उधर खिड़की की तरफ तुम करंट फ्लो करा रहे हो, यहाँ हो ना। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा था, यहाँ पर क्या हो रहा था कि मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा था ना, अंदर जा रहा था, ठीक है, यानी कि सामने से क्या दिख रहा था हमको, हैं? अच्छा, सामने से साउथ दिख रहा था ना, तो इसको अपोज करने का कारण तरीका क्या था उसका था, वो कैसे अपोज करेगा? वो कम करने की कोशिश करेगा ना, तो ये उल्टा ऐसे बनाएगा ना, तो सामने से क्या दिखेगा आपको? नॉर्थ दिखेगा ना। तो सामने की करंट जो होती है वही तो आपको पोल दिखाई पड़ता है। जैसे मैं ऐसे करंट फ्लो करा रहा हूँ, आपकी तरफ से कौन सा वाइज है ये? एंटी क्लॉकवाइज है ना, तो आपके हिसाब से कौन सा पोल होगा? और हमारे हिसाब से क्लॉकवाइज है हमारी तरफ से। तो हम यहाँ सामने से देख रहे हैं ना, तो सामने की बात करो, इसके पीछे की बात क्यों कर रहे हो? समझ में बात आई नहीं आई? नोट करिए। ये मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ था, क्या डायरेक्शन इसकी थी? मैग्नेटिक फील्ड किधर की तरफ था? अंदर तरफ था। अंदर तरफ था मतलब बाहर से आप ऐसे देखोगे, अंदर तरफ जो आप बाहर क्या दिखाई पड़ रहा है आपको, और अंदर की तरफ हमें वो उधर जो देख रहा होगा बोर्ड के वो जाने, हमको क्या दिख रहा है यहाँ पर? साउथ। समझ में आ गई बात? ठीक है। अब हम इसका शेप बढ़ाना चाहते हैं, तो जब इसका शेप आप बढ़ाओगे तो अंदर मैग्नेटिक लाइंस क्या होंगी? बढ़ेंगी। कौन सी बढ़ेंगी? अंदर नॉर्थ जाने वाली बढ़ेंगी। अंदर नॉर्थ जा रहा है ना, वो बढ़ेंगी ना। तो ये क्या करेगा, उसको अपोज कैसे करेगा? बाहर नॉर्थ बनाएगा। अंदर नॉर्थ वाले को कैसे कैंसिल करेगा? बाहर नॉर्थ बनाएगा। तो बाहर नॉर्थ बनाएगा तो आप इधर से देखोगे तो बाहर क्या दिखेगा? नॉर्थ। किसकी वजह से? ये जो बना रहा है। तो इसके बाद बनाने का तरीका क्या था? या तो इसकी जेब में मैग्नेट हो, निकाले, ये देखो नॉर्थ है नहीं इसके पास, तो एक करंट फ्लो कराएगा ना। तो बाहर नॉर्थ बनाने के लिए करंट कैसे फ्लो कराएगा? क्लॉकवाइज, हाँ एंटी क्लॉकवाइज, तो एंटी क्लॉकवाइज करंट फ्लो होती। समझ में बात नहीं आई। दूसरा वाला शेप देखिए, दूसरे वाले शेप में ये, ये सर्कुलर लूप रखा हुआ था, इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड में रखा था। मैग्नेटिक लाइंस की इधर के डायरेक्शन क्या थी? अपोजिट, यानी कि इधर से क्या दिख रहा था? नॉर्थ। बोर्ड के पीछे जो खड़ा होगा उसको साउथ दिखे, हमसे क्या मतलब है, ठीक है। अब इसका एरिया आप बढ़ाने की, कम करने की कोशिश कर रहे हो, तो ये बढ़, जब एरिया कम करोगे तो इसके अंदर से जो मैग्नेटिक लाइंस गुजरेंगी वो घटेंगी, तो ये बढ़ाने की कोशिश करेगा ना, तो बढ़ाने की कोशिश में उसी प्रकार की मैग्नेटिक लाइंस को ये बढ़ाएगा। तो कैसे बढ़ाएगा? वो इसी, इसी प्रकार की बढ़ाएगा ना, इसी डायरेक्शन की, कि नॉर्थ आपको सामने से दिखे तो करंट कैसी फ्लो कराएगा? एंटी क्लॉकवाइज। अब वो समझ रहे हैं, इसमें बढ़ाया तभी एंटी क्लॉकवाइज, इसमें घटाया तभी एंटी क्लॉकवाइज। अरे भैया डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड अलग अलग है, ठीक है। जानबूझ के उन्होंने क्वेश्चन दिया है कि जब बढ़ाने पे एंटी क्लॉकवाइज होगा तो घटाने पे आप क्लॉकवाइज लिखोगे, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन चेंज हो चुकी है ना, ठीक है। नोट करिए इसको।